नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने चैनल Apna Ghar Construction में। आज हम लोग देखेंगे 900 स्क्वायर फीट का एक प्लान देखेंगे। अगर Home loan लेने के लिए आपको किस तरह का प्लान चाहिए, ब्लूप्रिंट किसको कहते हैं, इन सभी चीजों को इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ए वन पेपर में कौन सा प्लान निकल के आता है, इन सभी को इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो काफी हेल्पफुल आप सभी के लिए वीडियो होने वाला है। तो सबसे पहला देखिए, यहाँ पे हम ए वन सीट में ये बना हुआ है, ठीक है। ये हमारा ए टू सीट है, अलग अलग साइज होता है। ए टू या ए वन में हम लोग ब्लू प्रिंट निकालते हैं, जिससे कि हमारा Home loan पास होता है, ठीक है। ये हमारा ए वन सीट पे क्या है, Home loan वाला प्लान है। तो इसका एक एक डायग्राम को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ये टोटल 900 स्क्वायर फीट, लगभग 901 स्क्वायर फीट एग्जैक्ट आता है, तो मैं मान के चलता हूं 900 स्क्वायर फीट का ये प्लान है, ठीक है। इसमें देखिए सबसे पहले हमें साइट प्लान बनाना पड़ता है। साइट प्लान देख सकते हैं, उसमें क्या करना पड़ता है, बिल्डिंग बाय लॉज के हिसाब से आगे पीछे, ठीक है, और साइड में जगह छोड़ना पड़ता है। तो जैसे देखिए आगे की तरफ हम लोग पांच फीट छोड़े हुए हैं, पीछे की तरफ हम लोग चार फीट छोड़े हुए हैं। ये हमारा टोटल बिल्टअप एरिया हो जाता है। फ्रंट इसमें अट्ठाईस फीट है, डेप्थ हमारा बत्तीस फीट दो इंच और सामने रोड है, उस चीज को हमें दर्शाना होता है। और अगर यही चीज आपको पंचायत नगर निगम का होगा तो साइड में किसका आपका लगता है, आपकी जमीन से क्या साइड, तीनों साइड है, वो भी हमें लिखना होता है, ठीक है। पहला हमें साइड प्लान बनाना पड़ता है, जैसा कि आप सभी देख सकते हैं। उसके बाद देखिए हमारा ग्राउंड फ्लोर प्लान दिखाना होता है। बिल्डिंग बाय लॉज के हिसाब से इसमें आपको जो दिखाना पड़ेगा वो ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव परसेंट एरिया आपको पार्किंग दिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम लोगों ने एक पूरा लाइन पार्किंग के लिए दिखाया हुआ है, चौदह फीट छह इंच बाय इक्कीस फीट छह इंच का पार्किंग दिखाया हुआ है। एक हमारा बेडरूम है, एक टॉयलेट है और ये हमारा स्टेयर है, ठीक है। सारा चीज इसमें जो आपको प्रोवाइड करना होता है वो क्या प्रोवाइड करना होता है, एक्चुअल जो बिल्डिंग बाय लॉज कहता है कि इस साइज का स्टेयर होना चाहिए, रेसिडेंशियल बिल्डिंग बना रहे हैं, इतना एरिया में बना रहे हैं, तो उसको आपको फॉलो करके बनाना पड़ेगा। तो ये ग्राउंड फ्लोर हो गया। यहाँ पे देखिए सिमिलरली हम लोगों ने फर्स्ट फ्लोर पे एक टू बी एच के का फ्लैट बनाया हुआ है। उसके बाद आ जाइए यहाँ पे सेकंड फ्लोर पे जी प्लस टू का ये हुआ है, ठीक है। ये बारह फीट रोड है, तो बारह फीट रोड में जी प्लस टू पास होता है, तो बारह फीट रोड में जी प्लस टू का मैं प्लानिंग कर रहा हूँ। ये रोड जो है बारह फीट है, ठीक है। इसमें एफ ए आर मिलेगा, फ्लोर प्लान रेशियो जो मिलेगा, एफ ए आर जो मिलता है बिहार का, वो आपको डेढ़ मिलेगा बारह फीट में, ठीक है। टोटल एरिया मल्टीप्लाइड बाय डेढ़ करेंगे, जैसे नौ सौ स्क्वायर फीट है टोटल एरिया, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय डेढ़ कीजिए तो कितना होता है टोटल, आप साढ़े तेरह सौ स्क्वायर फीट कंस्ट्रक्शन तीन फ्लोर मिला के आप लोग इतना ही बिल्टअप एरिया कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। तो इसीलिए देखिए हमारा यहाँ पे हम लोगों ने टोटल ये कंस्ट्रक्शन किया, यहाँ पे सेकंड फ्लोर पे ये कंस्ट्रक्शन, थर्ड फ्लोर जब हम गए तो ये एक रूम हटाना पड़ा क्योंकि हमारा एफ ए आर बढ़ रहा था, इसीलिए इसको काट के हटाना पड़ा। यही हम कंस्ट्रक्शन इतना ही हम लोग सेकंड फ्लोर पे कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। तो इस हिसाब से सारा चीज को डिटेलिंग देखिए, ये हमारा चौथा डायग्राम हो गया, ठीक है।
साइड प्लान हो गया, ग्राउंड फ्लोर प्लान हो गया, फर्स्ट फ्लोर प्लान हो गया, ये हमारा सेकंड फ्लोर प्लान हो गया। अगर आप Home loan लेना चाहते हैं तो इसी तरह का आपको पूरा डिटेल्ड प्लान बनवा के बैंक को देना पड़ेगा एस्टीमेट के साथ, तभी बैंक Home loan आपका करेगी, ठीक है। उसके बाद देखिए सेक्शन एक्स एक्स कटिंग की है। यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे अगर अपन लोग खड़ा होते हैं इस पोर्शन पे तो कटिंग करने के बाद क्या पोर्शन दिखेगा, ग्राउंड फ्लोर पे क्या दिखेगा, फर्स्ट फ्लोर पे क्या दिखेगा, सेकंड फ्लोर पे क्या दिखेगा। देखिए ग्राउंड फ्लोर पे जो हमारा दिखने वाला, यहाँ पे गेट दिखने वाला, स्टेयर का पार्ट दिखने वाला है, और फर्स्ट फ्लोर पे हमारा क्या दिखने वाला है, ये वाला रूम दिखेगा और ये सिमिलरली स्टेयर का पार्ट दिखेगा। तो ये हमारा सेक्शन एक्स एक्स कटिंग की है, ये हमारा फाइव नंबर डायग्राम हो गया, ठीक है। सिक्स नंबर ड्राइंग देख लीजिए, six section Y Y Y Y हम लोग यहाँ से जब कटिंग कर रहे हैं तो क्या क्या ये बेडरूम यहाँ खड़ा होने के बाद इस दिशा में अगर देखेंगे यहाँ पे कटिंग करने के बाद तो क्या क्या नजर आएगा, उस चीज को हम लोगों ने सेक्शन वाई वाई में बनाया हुआ है। तो ये हमारा छठा डायग्राम हो गया। उसके बाद आगे चलिए, उसके बाद देखिए साइड से अगर देखते हैं तो किस तरह का एलिवेशन दिखेगा, ये हमारा साइड एलिवेशन हो गया। यहाँ पे देखिए एक डायग्राम था हमारा फ्रंट एलिवेशन, सामने से अगर घर दिखते हैं तो किस तरह का दिखेगा, तो ये हो गया आपका फ्रंट एलिवेशन डायग्राम। ये आपका फाउंडेशन हुआ, फाउंडेशन डिटेलिंग आपको देना पड़ेगा, कितना फीट आप अंदर बोर कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे 12 फीट हम अंदर बोर कर रहे हैं, वो 12 इंच का बोरिंग है, बोर करने वाला मशीन है, वो 3 इंच हमारा प्लिंथ लेवल है ग्राउंड लेवल से, सारा चीज मेंशन करना होता है, ठीक है, जो आप लोग Home loan के लिए प्लान रेडी करते हैं। इसमें और एक चीज मैं दिखा दूं आपको, कितना छड़ देना है ये भी यहाँ पे लिखा हुआ है, 12 एम एम का छड़ देना है, 6 एम एम का रिंग के लिए छड़ प्रोवाइड करना है, कितने डिस्टेंस पे प्रोवाइड करना है, तो सारा डिटेल यहाँ पे आपको देना होता है। आगे चलिए बढ़ते हैं। उसके बाद देखिए ये स्टेयर का डिटेल हो गया, स्टेयर हम लोग क्या उसमें प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए सेप्टिक टैंक का आपका डिटेल हो गया। उसके बाद आ जाइए वाटर हार्वेस्टिंग का डिटेलिंग हो गया। तो ये सारा चीज आपको देना पड़ेगा अगर Home loan लेना है, ब्लूप्रिंट निकलवाना है, इस तरह का डायग्राम बना के। सिंपली आप लोग वर्किंग मैप पे Home loan नहीं मिलता, इस बात का ध्यान रखना है। इस तरह का पूरा डिटेल्ड प्लान बना के दीजिएगा, उसको ब्लूप्रिंट में निकाल के ए वन सीट हो या ए टू सीट हो, दो सीट में निकलता है, A one sheet A two sheet में, जिसमें कंफर्टेबल होगा, जितना एरिया कवर करता है उस हिसाब से हम लोग निकलवा लेते हैं। उसका कॉपी आपको प्लस एस्टिमेट के साथ इंजीनियर का साइन होगा वहां पे, और फिर क्लाइंट का साइन होगा, ठीक है, और ऑथराइज्ड बॉडी वहां का जो होगा उनका साइन होगा। तो देखिए कितना डायग्राम है, साइड प्लान हो गया, ग्राउंड फ्लोर प्लान हो गया आपका, फर्स्ट फ्लोर प्लान हो गया, उसका फ्रंट एलिवेशन हो गया चार, फाउंडेशन एक पांच हो गया, उसके बाद देखिए छह हो गया सेकंड फ्लोर, सात आठ नौ, टोटल देखिए दस, ग्यारह डायग्राम टोटल, बारह डायग्राम टोटल हमें बनाना पड़ता है इसके लिए, Home loan के लिए। इसमें और डिटेलिंग कर सकते हैं, लेकिन इतना सफिशियंट होता है, इस पे आपको आराम से Home loan मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक रखते हैं। आशा करता हूं आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा और आप सभी के लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। किस तरीके से आपको Home loan लेना, क्या ब्लू होता है, सारा चीजों को मैंने इसमें डिटेल्ड में डिस्कस किया है। कोई भी डाउट रहे तो कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कर दें। हमारा चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।